बाद में इसमें को डिरेक्शन रिस्यू और डिरेक्शन को साही निकलना तो यहां पे रेक्टर रिकोल तो दिया हुगा है A, I, B, J यार C के जब सम्म बनाओगे तो यहां पे कोई नंबर लिखा आगा सब्सक्राइब को डिरेक्शन रिस्यू क्या निकलनेंगे जो A का, B का, C का जो वैल्यू होगा वही होगा डिरेक्शन रिस्यू और डिरेक्शन को साइन क्या होगा डियरेक्षिन को साहिन होता क्या है? मानलो कोई space है space में वहाँ पर 3 axis ले लिए x axis, y axis, z axis कोई point है उस point को origin से मिला दिये मिलाने के बाद वह street line x axis के साथ मानलो इंगर बना रहा alpha तो cos alpha y axis के साथ बना रहा बीटा cos beta और z axis के साथ इंगल गूंजाए गामा। तो कॉस गामा। कॉस अल्पा, कॉस बीटा, कॉस गामा। थे का वैल्यो नमबर में दिया रहे है। सपोज गरो 2, 3, 4ूजगा यांपे लिखेंगे 2 बयुटोबर, 2, 3, 4ूजगा ये निकल गया एल। यहां से डारेक्शन को साइन निकल गया अगर यह फार्मेट में देता है तब हम लोग ऐसे निकलते हैं लेकिन कभी-कभी coordinate के form में देता है, coordinate space है, तो यहाँ पे तीन value दिया रहाएगा, x, y और z, space का है, उसलिए है, अब बोलेगा direction ratio निकालो, तो पहले बाले से पहले बाले को minus कर देना, x2 minus x1, y2 minus y1, z2 minus z1, यह क्या निकल गया, direction, this is you, direction cosine क्या होता है, direction cosine, यह जो value निकला, उस को r से divide करोगे, यह value को r से divide करोगे, यह r से, अब बोलोगे r क्या है, r point 2, root over x1 minus x2 का whole square, y1 minus 1, यह पहले r का value निकाल देना, यह वाला r का जब निकालोगे, तब जाके direction को साही लिखना, ठीक है, तो यह कब apply करना है, यह वाला formula जब point दिया रहागा तब, यह वाला formula कब apply क करना है, जब factor के format में दिया रहागा तब, ठीक है, यह होगे है, तुम्हारा direction ratio और direction profile,